Hello everyone, welcome to Ravi Aditi Classes. आज की वीडियो का टॉपिक है important appointments 2022। इस वीडियो में हम फ्रेंड्स सभी नेशनल और इंटरनेशनल जो भी आपके appointments हुई हैं, जो भी आपके मोस्ट important appointments हैं, उन सभी को इस वीडियो में कवर करने वाले हैं और हम यहाँ पे करेंगे मोस्ट important Questions. तो फ्रेंड्स मैंने सभी क्वेश्चन सिलेक्टेड और इम्पॉर्टेंट लिए हैं। अगर आप किसी भी एग्जाम की तैयारी कर रही हैं तो ये वीडियो आपके लिए काफ़ी ज़्यादा यूजफुल रहने वाली है। तो चलिए फ्रेंड्स शुरू करते हैं क्वेश्चन फर्स्ट से। Who has become the fiftieth Chief Justice of India? Bharat के पचासवें मुख्य न्यायाधीश कौन बने हैं? सही आंसर है फ्रेंड धनंजय यशवंत चंद्रचूड़। ये भारत के जो है वो फिफ्टीथ नंबर के चीफ जस्टिस बने हैं। और यही एक इम्पॉर्टेंट पॉइंट भी ध्यान रखिएगा कि फोर्टी नाइन्थ नंबर के जो चीफ जस्टिस है उनका नाम क्या है फ्रेंड्स? उदय उमेश ललित। तो दोनों ध्यान रखेंगे, कोई सा भी एग्जाम में पूछ सकते हैं। फोर्टी नाइन पूछेंगे तो उदय उमेश ललित और फिफ्टीथ पूछेंगे तो धनंजय यशवंत चंद्रचूड़। अगला क्वेश्चन है who has become the new controller general of accounts of India? Bharat के नए महालेखा महानियंत्रक कौन बनी है? सही आंसर है फ्रेंड्स भारती दास। ये बनी है नई सीजीए इंडिया की। तो सिंपली बस वन लाइनर में आपको याद रखनी है। Next is who has been appointed as a new president of Federation of Indian Chambers of Commerce and Industry. तो फ्रेंड्स बात यहाँ पे हो रही है फिक्की के नए अध्यक्ष के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? राइट आंसर है सुब्रकांत पांडा। ये बने हैं फिक्की के नए अध्यक्ष। फिक्की की बात करते हैं फ्रेंड्स, इसकी स्टेब्लिशमेंट हुई 1927 में, हेडक्वार्टर इसका है न्यू दिल्ली और इसके डायरेक्टर जनरल है Arun Chawla. Next is who has been appointed as a new chief of defence staff? Bharat के नए चीफ ऑफ डिफेंस स्टाफ के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? राइट आंसर है friends Anil Chauhan. Very important question याद रखेंगे फ्रेंड्स, जो नए चीफ ऑफ डिफेंस स्टाफ बनी है उनका नाम है Anil Chauhan. Next is who has been appointed as a new president of International Hockey Federation? अंतर्राष्ट्रीय हॉकी महासंघ के नए अध्यक्ष के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? राइट आंसर है फ्रेंड्स पाकिस्तान के मोहम्मद तैयब इकराम। ये बने हैं एफआईएच के नए अध्यक्ष। Next question is who has become the new prime minister of Israel? Right answer is Benjamin Netanyahu. ये फ्रेंड्स इजराइल देश के जो है नए प्रधानमंत्री बने हैं।
Who has been appointed as a new president of the Board of Control for Cricket in India? Friends, बात हो रही है बीसीसीआई की, तो बीसीसीआई के नए अध्यक्ष के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? सही आंसर है रॉजर बिनी। ये बीसीसीआई के जो है वो नए प्रेसिडेंट बने हैं। अगला क्वेश्चन है who has become the new prime minister of Sweden. तो बात हो रही फ्रेंड्स स्वीडन देश के नए प्रधानमंत्री कौन बने हैं? Correct answer is Ulf Kristersson. ये स्वीडन के नए प्रधानमंत्री बने हैं। Who has been appointed as the new president of Hockey India? Friends, बात करते हैं हॉकी इंडिया की, तो नए अध्यक्ष के रूप में नियुक्त किया गया है दिलीप तिर्की को। तो सिंपली ध्यान रखेंगे हॉकी इंडिया के जो नए प्रेसिडेंट बने हैं उनका नाम है Dilip Tirkey. Who has been appointed as a new chairman of DRDO? Friends, बात करते हैं डिफेंस रिसर्च डेवलपमेंट ऑर्गेनाइजेशन की, तो नए चेयरमैन कौन बने हैं? Answer is Samir V Kamat. DRDO के स्टेबलाइजमेंट हुई 1958 में और हेडक्वार्टर है फ्रेंड्स डीआरडीओ का न्यू दिल्ली में। Next one is who has been appointed as the new deputy election commissioner of India. Bharat के नए उपचुनाव आयुक्त के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? तो सही आंसर है फ्रेंड्स अजय भादु। ये नए उपचुनाव आयुक्त बने हैं। Who has become the chairman of twenty second law commission? तो बाईसवें विधि आयोग के अध्यक्ष कौन बने हैं? करेक्ट आंसर है जस्टिस ऋतुराज अवस्थी। ये friends twenty second law commission के चेयरमैन बने हैं। Next is who has become the new attorney general of India. Bharat के जो नए अटॉर्नी जनरल बने हैं फ्रेंड्स उनका नाम है आर वेंकटरमनी। तो जितने क्वेश्चंस यहाँ पे आपको कराए जाएंगे ये सभी आपके एग्जाम के लिए इंपॉर्टेंट हैं। और फ्रेंड्स अगर आप इसका पीडीएफ लेना चाहते हैं तो आपको हमारी वेबसाइट से मिल जाएगा Ravi Aditi classes dot com. Link आपको डिस्क्रिप्शन में भी दिया गया है। तो चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे बढ़ते हैं। Who has been appointed as the new Director General of CRPF? Friends, Central Reserve Police Force के जो नए डायरेक्टर जनरल बने हैं उनका नाम है Sujoy Lal Thaosen. Who has become the new Defence Secretary of India? Bharat के नए रक्षा सचिव कौन बने हैं? आंसर is Giridhar Aramane, जो है ये भारत के नए रक्षा सचिव बनी है। Who has become the new Prime Minister of Saudi Arabia? बात करते हैं फ्रेंड्स सऊदी अरब की, तो सऊदी अरब के नए प्रधानमंत्री कौन बने हैं? Answer is Mohammed bin Salman. ये सऊदी अरब के नए प्राइम मिनिस्टर बने हैं।
Who has been appointed as a new Director General of Indo-Tibetan Border Police Force? Right answer है फ्रेंड्स अनीश दयाल सिंह। ये आईटीबीपी के नए जो हैं वो डायरेक्टर जनरल बने हैं। फ्रेंड्स बात करें अगर हम आईटीबीपी की यानी Indo Tibetan Border Police Force की, तो इसकी स्थापना 24 अक्टूबर 1962 को हुई और इसका हेडक्वार्टर है न्यू दिल्ली में। Who has become the first woman prime minister of Italy? Right answer is Giorgia Meloni. ये इटली की जो है पहली महिला प्रधानमंत्री बनी है। इटली फ्रेंड्स यूरोप कॉन्टिनेंट में लोकेटेड है। कैपिटल है इटली की रोम, करेंसी है यूरो और यहाँ के प्रेसिडेंट है Sergio Mattarella. Who has been appointed as a new president of Indian Premier League? IPL के नए अध्यक्ष के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? करेक्ट आंसर है फ्रेंड्स अरुण सिंह धूमल। ये आईपीएल के नए प्रेसिडेंट बने हैं। Who has become the chairperson of Competition Commission of India? Friends बात करते हैं भारतीय प्रतिस्पर्धा आयोग की, तो इसकी अध्यक्ष बनी है संगीता वर्मा। ये एक्टिंग चेयरपर्सन बनी है, कार्यवाहक अध्यक्ष बनी है सीसीआई की। Who has been appointed as a new Director General of Indian Council of Medical Research? Right answer is Rajiv Bahl. ये आईसीएमआर के नए महानिदेशक के रूप में नियुक्त किए गए हैं। Next is who has been appointed as a new Director General of News Services Division of All India Radio? Akhil Bharatiya radio के समाचार सेवा प्रभाग के नए महानिदेशक के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? राइट आंसर है friends Vasudha Gupta. Next is who is the new chairman of Central Board of Direct Taxes? Right answer is Nitin Gupta. तो फ्रेंड्स नितिन गुप्ता जो हैं ये सीबीडीटी के नए अध्यक्ष बने हैं। Who has become the first British Prime Minister of Indian origin? Very important. भारतीय मूल के पहले ब्रिटिश प्रधानमंत्री कौन बने हैं? इनका नाम है ऋषि सुनक। ध्यान रखिएगा इंपॉर्टेंट एग्जाम के लिए। Who has been appointed as a new Director General of FICCI? FICCI के नए महानिदेशक के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? सही आंसर हो जाएगा friends Arun Chawla. Who has been appointed as a new chairman and managing director of India Trade Promotion Organisation? ITPO के नए अध्यक्ष और प्रबंध निदेशक के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? सही आंसर है फ्रेंड्स प्रदीप सिंह खरोला जी को अपॉइंट किया है।
Who has been appointed as a new representative of UNICEF in India? तो भारत में यूनिसेफ के नए प्रतिनिधि के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? आंसर इज सिंथिया मैक्रेफी, जो कि यूएसए की हैं और इन्हें यूनिसेफ के नए रिप्रेजेंटेटिव के रूप में नियुक्त किया गया है। Who has become the first tribal woman president of India? Bharat की पहली आदिवासी महिला राष्ट्रपति कौन बनी है? आंसर हो जाएगा friends Draupadi Murmu. Who has been appointed as a new CEO of NITI Aayog? Friends NITI Aayog के नए सीईओ कौन बने हैं? राइट आंसर है परमेश्वरन अय्यर। नेक्स्ट है friends, who is the chairman of Securities and Exchange Board of India? भारतीय प्रतिभूति और विनिमय बोर्ड के अध्यक्ष कौन बने हैं? सही आंसर हो जाएगा फ्रेंड्स हमारा माधवी पुरी बुच, ये सेबी की जो है चेयरमैन अपॉइंट की गई है। Who has been appointed as a new chief election commissioner of India? Bharat के नए मुख्य चुनाव आयुक्त के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? राइट आंसर है फ्रेंड्स राजीव कुमार। अगला क्वेश्चन है, who has been appointed as a new director general of Indian Air Force? भारतीय वायुसेना के नए महानिदेशक के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? सही आंसर है संजीव कपूर। नेक्स्ट है friends, who has been appointed as a new director general of Employees State Insurance Corporation? कर्मचारी राज्य बीमा निगम के नए महानिदेशक के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? सही आंसर हो जाएगा राजेंद्र कुमार। नेक्स्ट है, who has been appointed as a new head of United Nations Human Rights Commission? संयुक्त राष्ट्र मानवाधिकार आयोग के नए प्रमुख के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? आंसर हो जाएगा फ्रेंड्स वोल्कर टर्क, ये ऑस्ट्रिया के हैं। Who has become the first woman president of the Federation of International Cricketers Associations? FICA की पहली महिला अध्यक्ष कौन बनी है? आंसर हो जाएगा friends Lisa Sthalekar. Who has been appointed as the India's next permanent representative to the United Nations? United Nation में भारत के अगले स्थायी प्रतिनिधि के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? आंसर हो जाएगा फ्रेंड्स रुचिरा काम्बोज। नेक्स्ट क्वेश्चन है, who has become India's new executive director in the International Monetary Fund? Right answer is Krishnamurthy Subramanian. ये अंतर्राष्ट्रीय मुद्रा कोष में भारत के नए कार्यकारी निदेशक बने हैं।
Next is who has become the new climate chief of the United Nations? संयुक्त राष्ट्र के नए जलवायु प्रमुख कौन बनी है? आंसर है फ्रेंड्स साइमन स्टील, ये यूएन के जो है वो नए क्लाइमेट चीफ बनी है। Who has become the new chief economist of the World Bank? Important mark करें, विश्व बैंक के जो नए चीफ इकोनॉमिस्ट बने हैं उनका नाम है Inder Indermit Gill. Who has been appointed as the new chairman of Indian Newspaper Agency? Right answer is K Raja Prasad Reddy. Friends, ये भारतीय समाचार पत्र एजेंसी के नए चेयरमैन के रूप में अपॉइंट किए गए हैं। Who has become the first woman Director General of Council of Scientific and Industrial Research? CSIR की पहली महिला महानिदेशक कौन बनी है? आंसर हो जाएगा फ्रेंड्स नल्ला थम्बी कलाई सेल्वी, ये CSIR की पहली महिला महानिदेशक बनी है। Next one is who has been appointed as the new Director General of National Centre for Good Governance? NCGG के नए महानिदेशक के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? सही आंसर हो जाएगा friends Bharat Bharat Lal. Who has been appointed as the new president of All India Football Federation? Right answer is Kalyan Chaubey. ये अखिल भारतीय फुटबॉल महासंघ के नए अध्यक्ष के रूप में नियुक्त किए गए। Who has been appointed as a new Inspector General of the National Security Guard? Answer is Praveen Chhabra. Praveen Chhabra जो हैं ये राष्ट्रीय सुरक्षा गार्ड में जो है नए महानिरीक्षक के रूप में अपॉइंट किए गए हैं। Who has become the new chairperson of the National Highways Authority of India? Right answer है अलका उपाध्याय। ये भारतीय राष्ट्रीय राजमार्ग प्राधिकरण के नए अध्यक्ष के रूप में इन्हें अपॉइंट किया गया है। Who has become the new director of the National Disaster Management Authority? राष्ट्रीय आपदा प्रबंधन प्राधिकरण के नए निदेशक कौन बनी है? सही आंसर है हो जाएगा फ्रेंड्स मृणालिनी श्रीवास्तव, इन्हें अपॉइंट किया गया है। Who is the new president of Iraq? बात करते हैं फ्रेंड्स इराक के नए राष्ट्रपति कौन बने हैं, तो आंसर है Abdul Latif Rashid. Who has become the new national president of the all of the Indian American Chambers of Commerce? Indian American Chambers of Commerce के नए राष्ट्रीय अध्यक्ष कौन बने हैं? सही आंसर है Lalit Bhasin. Who has been appointed as the new Director General of the Directorate of Ordnance? तो फ्रेंड्स बात करते हैं आयुध निदेशालय के नए महानिदेशक के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? सही आंसर है Sanjeev Kishore.
Who has become the new vice president of India? तो भारत के जो नए उपराष्ट्रपति बने हैं उनका नाम है Jagdeep Dhankhar. Who has become the first president of Asia Palm Oil Alliance? तो friends Asia palm oil alliance के पहले अध्यक्ष कौन बने हैं? Answer is Atul Chaturvedi. Who has been appointed as a new chief of the Indian Army? Friends भारतीय सेना के नए प्रमुख के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? आंसर हो जाएगा मनोज पांडे। और जो डेप्यूटी चीफ हैं उनका नाम भी ध्यान रखेंगे बी एस राजू। तो चीफ जो है इंडियन आर्मी के वो है मनोज पांडे और डेप्यूटी चीफ कौन है? B S Raju. Who has been appointed as the new chairman of the Bombay Stock Exchange? Right answer है एस एस मुंद्र। ये बी एस ई यानी बॉम्बे स्टॉक एक्सचेंज के नए अध्यक्ष के रूप में जो है इन्हें नियुक्त किया गया है। Who has been appointed as a new Commerce Secretary of India? Right answer is Sunil Barthwal. ये भारत के नए वाणिज्य सचिव के रूप में नियुक्त किए गए हैं। Who is the new president of Burkina Faso? तो बुर्किना फासो के जो नए राष्ट्रपति बने हैं फ्रेंड्स उनका नाम क्या है? इब्राहिम तो Traore. Who is the new director general of military operations? Friends बात करें सैन्य संचालन की तो नए महानिदेशक कौन बने हैं? सही आंसर है मनोज कुमार कटियार। अगला क्वेश्चन है who has become the new chairperson of CBSE? तो फ्रेंड्स केंद्रीय माध्यमिक शिक्षा बोर्ड के नए अध्यक्ष कौन बनी है? आंसर है Nidhi Chhibber. Who has been appointed as a new deputy chief of army staff of the Indian Army? भारतीय सेना के नए उप सेना प्रमुख के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? Answer is Channira Bansi Ponnappa. Who has become the new prime minister of Kuwait? Kuwait के नए प्रधानमंत्री कौन बने हैं? सही आंसर है शेख मोहम्मद सबा अल सलीम। ये कुवैत के नए प्राइम मिनिस्टर बने हैं। Who is the new women prime minister of France? France की जो नई महिला राष्ट्रपति बनी है उनका नाम है Elisabeth Borne. Who has become the new prime minister of Australia? तो फ्रेंड्स ऑस्ट्रेलिया में नए प्रधानमंत्री कौन बने हैं? तो आंसर है एंथनी अल्बनीस। नेक्स्ट है friends who has become the new president of Sri Lanka? Sri Lanka के नए राष्ट्रपति कौन बने हैं? तो सही आंसर हो जाएगा Ranil Wickremesinghe. Who has been appointed as a new chairman of the Financial Action Task Force? बात करें एफ ए टी एफ के नए अध्यक्ष के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? आंसर हो जाएगा टी राजा कुमार।
अगला क्वेश्चन है who has become the new president of Colombia. Friends बात करते हैं कि कोलंबिया देश के नए राष्ट्रपति कौन बने हैं? Answer is Gustavo Petro. Next है friends, who is the new director general of National Security Guard? राष्ट्रीय सुरक्षा गार्ड के नए महानिदेशक कौन बने हैं? सही आंसर है M A Ganapati. Who is the new chairman of UPSC? Union Public Service Commission के नए चेयरमैन कौन बने हैं? आंसर हो जाएगा doctor Manoj Soni. Who is the director general of Railway Protection Force Service? Railway सुरक्षा बल सेवा के महानिरीक्षक कौन है? तो फ्रेंड्स सही आंसर हो जाएगा Sanjay Chander. Who has been appointed as a new president of International Weightlifting Federation? Right answer is Mohammed Hassan Jalloud. ये I W F यानी इंटरनेशनल वेटलिफ्टिंग फेडरेशन के नए अध्यक्ष के रूप में नियुक्त किए गए हैं। Who has been appointed as a new secretary of the revenue department? तो फ्रेंड्स जो रेवेन्यू डिपार्टमेंट है वहाँ पे नए सचिव के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? तो फ्रेंड्स करेक्ट आंसर हमारा हो जाएगा Sanjay Malhotra. Who has been appointed as a new chairman of the International Institute of Aluminium? तो फ्रेंड्स बात करते हैं अंतर्राष्ट्रीय एल्यूमिनियम संस्थान के नए अध्यक्ष की, तो कौन बने हैं? सतीश पाई। अगला क्वेश्चन है who has become India's first national maritime security coordinator? Bharat के पहले राष्ट्रीय समुद्री सुरक्षा समन्वयक कौन बने हैं? Answer is G Ashok Kumar. Who has been appointed as a new chief of the Defence Intelligence Agency? रक्षा खुफिया एजेंसी के नए प्रमुख के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? सही आंसर है G A V Reddy. Who has been appointed as a new vice president of International Chess Federation? FIDE के नए उपाध्यक्ष के रूप में किसे नियुक्त किया गया? तो आंसर हो जाएगा Vishwanath Anand. Who has been appointed as the new chairman of the National Human Rights Commission? NHRC के नए अध्यक्ष के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? तो आंसर हो जाएगा अरुण कुमार मिश्रा को। Who is the governor of RBI? तो फ्रेंड्स बात करते हैं कि आरबीआई के गवर्नर कौन है, तो सही आंसर है शक्तिकांत दास, जो कि फ्रेंड्स आरबीआई के ट्वेंटी फिफ्थ नंबर के गवर्नर हैं। और आरबीआई में जो डेप्यूटी गवर्नर्स हैं उनके नाम है M Rajeshwar Rao, M K Jain, T Ravishankar और एम डी पात्र। तो फ्रेंड्स डेप्यूटी गवर्नर्स में कितनी हैं? चार।
Who has been appointed as a new Director General of Border Road Organisation? तो फ्रेंड्स यहाँ पे बात हो रही है बीआरओ के, तो बीआरओ के नए महानिदेशक के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? आंसर हो जाएगा राजीव चौधरी को। Who has been appointed as a new chairman of State Bank of India? Correct answer है दिनेश कुमार खारा, जो कि आरबी जो कि एसबीआई के नए अध्यक्ष के रूप में नियुक्त किए गए। अगला क्वेश्चन है who has been appointed as the new director general of Border Security Force? Friends बात करते हैं सीमा सुरक्षा बल के नए महानिदेशक की, तो पंकज कुमार सिंह को अपॉइंट किया गया है। Who has become the new navy chief of India? Bharat के जो नए नौसेना प्रमुख बने हैं उनका नाम है R Hari Kumar. Who is the first president of Indian Space Association? तो फ्रेंड्स बात करते हैं भारतीय अंतरिक्ष संघ की, तो जो पहले अध्यक्ष बनी है उनका नाम है Jayant Patil. Who is the new president of South Korea? बात करें फ्रेंड्स साउथ कोरिया के नए राष्ट्रपति की, तो आंसर हो जाएगा यून सुक येओल। ये साउथ कोरिया के जो है नए प्रेसिडेंट बने हैं। Who has become the new Comptroller and Auditor General of India? Bharat के नए नियंत्रक एवं महालेखा परीक्षक कौन बनी है? तो सही आंसर है Girish Chandra Murmu. Who has been appointed as the new Central Vigilance Commissioner of India? तो जो भारत के नए केंद्रीय सतर्कता आयुक्त के रूप में यहाँ पे पूछा गया कि किसे अपॉइंट किया गया है, तो सही आंसर यहाँ पे हो जाएगा Suresh N Patel. Who has been appointed as a new chairman and managing director of Gas Authority of India Limited? Friends बात करते हैं गेल यानी Gas Authority of India Limited की, तो जो नए चेयरमैन बने हैं उनका नाम है Sandeep Kumar Gupta. Who has been appointed as a new chairman of KVIC? तो खादी और विलेज इंडस्ट्री कमीशन के नए अध्यक्ष के रूप में अपॉइंट किया गया है किसे? तो आंसर यहाँ पर हो जाएगा मनोज कुमार। अगला क्वेश्चन है इंटरनेशनल चेस फेडरेशन के प्रेसिडेंट पद के लिए फिर से किसे चुना गया? तो answer is Arkady Dvorkovich. Who has been appointed as a new chairman of the University Grant Commission? विश्वविद्यालय अनुदान आयोग के जो नए अध्यक्ष बने हैं फ्रेंड्स उनका नाम है एम जगदीश कुमार।
अगला क्वेश्चन है friends, who has been appointed as a new director of All India Institute of Medical Sciences New Delhi. तो जो एम्स है ना नई दिल्ली में, उसके जो नए डायरेक्टर बने हैं उनका नाम है doctor M Srinivas. Who has been, who has become the new president of Association of Indian Universities? तो फ्रेंड्स इसके जो प्रेसिडेंट बने हैं उनका नाम है Suranjan Das. Who has been appointed as a new MD and CEO of National Stock Exchange? Friends बात करते हैं एनएसई की, तो जो नए एमडी और सीईओ बने हैं उनका नाम है Ashish Kumar Chauhan. Next one is Intelligence Bureau के जो नए डायरेक्टर के रूप में अपॉइंट किए गए हैं उनका क्या नाम है? तो answer is Tapan Kumar Deka. Who has been appointed as the new Director General of Federation of Indian Fantasy Sports? तो फ्रेंड्स इसके जो महानिदेशक बने हैं उनका नाम है Joy Bhattacharya. Who has become the new vice chairman of NITI Aayog? तो फ्रेंड्स जब नीति आयोग की बात करें तो जो नए उपाध्यक्ष बने हैं उनका क्या नाम है? आंसर हो जाएगा उन right answer is Suman K Bery. ये नीति आयोग के फ्रेंड्स वाइस चेयरमैन बने हैं यानी उपाध्यक्ष बनी है। नेक्स्ट है who has been appointed as a new chairman of the Institute of Chartered Accountants of India. तो फ्रेंड्स बात करते हैं यहाँ पे Institute of Chartered Accountant of India के नए अध्यक्ष के रूप में किसे नियुक्त किया गया? तो फ्रेंड्स किसे किया गया है? तो आंसर हो जाएगा Debashish Mitra. Who has been appointed as a new president of the Indian Chambers of Commerce and Industry? तो जो नए फ्रेंड्स अध्यक्ष बने हैं उनका नाम है Sumant Sinha. Who has become the new chairman of the Insurance Regulatory and Development Authority of India? तो फ्रेंड्स बात करते हैं भारतीय बीमा विनियामक और विकास प्राधिकरण की, तो जो नए अध्यक्ष बने हैं उनका नाम है Debashish Panda. Who is the chairman of ISRO? बात करें इंडियन स्पेस रिसर्च ऑर्गेनाइजेशन के चेयरमैन कौन है? तो आंसर हो जाएगा एस सोमनाथ। नेक्स्ट पे बढ़े फ्रेंड्स, सॉरी इसको पहले देख लेते हैं कि जो सेल है यानी Steel Authority of India Limited है, तो उसकी जो पहली महिला अध्यक्ष बनी है उनका नाम क्या है? सोमा मोंडेल। तो फ्रेंड्स जितने क्वेश्चन आपको यहाँ बताए जा रहे हैं ये सभी इंपॉर्टेंट है। अगला है friends Quality Council of India के जो नए चेयरमैन बने हैं उनका नाम क्या है? जक्षय शाह।
नेक्स्ट है फ्रेंड्स हमारा who has been appointed as the new director general of the Indian Coast Guard. तो भारतीय तटरक्षक बल के जो नए महानिदेशक बने हैं फ्रेंड्स उनका नाम है वीरेंद्र सिंह पठानिया। तो फ्रेंड्स यहाँ पे हमारे जो अपॉइंटमेंट से रिलेटेड इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है वो कंप्लीट होती हैं। पीडीएफ आप लोगों को वेबसाइट से मिल जाएगी Ravi Aditi classes dot com से। और अगर आपको वीडियो अच्छी लगती है तो लाइक शेयर सब्सक्राइब ज़रूर करें। Thank you so much for watching this video.